नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो की शुरुआत मैं आपको बधाई देने के साथ करना चाहता हूँ। वो इस वजह से क्योंकि भारत सरकार ने इंडेक्सेशन का जो बेनिफिट हटाने की बात की थी, वो इंडेक्सेशन का बेनिफिट अब एक कंसोलिडेटेड रूप में करदाताओं को पुनः उपलब्ध करा दिया गया है। तो ये जो इंडेक्सेशन पर भारत सरकार ने U-Turn लिया है, निश्चित रूप से इसकी बधाई की पात्र जनता इसलिए है क्योंकि जनता ने ही ये वॉइस रेस करी अपने रिप्रेजेंटेटिव्स के थ्रू, अपने चार्टर अकाउंटेंट्स के थ्रू, अपने टैक्स एक्सपर्ट्स के थ्रू। और जब गवर्नमेंट को ये बात क्लियर हुई तो गवर्नमेंट ने इस विषय पर एक U-Turn लेते हुए इंडेक्सेशन की व्यवस्था को बहुत हद तक बरकरार रखा। तो ये क्या व्यवस्था अब रिवाइज हुई है, ये बात लेकर के दोस्तों आज की इस वीडियो से मैं सी Anoop Bhatia आपके समक्ष हाजिर हूँ। दोस्तों सबसे पहले आपके समक्ष ये बात रखता हूँ कि जो चेंजेस प्रपोज किए थे भारत सरकार ने 23 जुलाई 2024 को जो बजट आया था, उसमें ये कहा गया कि कोई भी लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन जो 23 जुलाई ऑनवर्ड्स किसी करदाता के हाथ में बुक होगा, जिसमें कि real estate भी शामिल है, उस पे हम साढ़े बारह परसेंट टैक्स रेट लगाएँगे। परंतु बाद में जब इंटरप्रिटेशन लोगों ने करी तो ये बात समझ में आई कि साढ़े बारह परसेंट की टैक्स रेट जो कि बीस परसेंट से कम करके लाई गई है, उसके साथ ही इंडेक्सेशन का बेनिफिट हटा दिया गया। तो ये इंडेक्सेशन हटाने की वजह से एक बहस छिड़ गई कि साहब इंडेक्सेशन रहना जरूरी था या इंडेक्सेशन हटा करके सरकार ने कम टैक्स रेट करके जो बेनिफिट दिया है, कहीं इंडेक्सेशन हटा करके वो बेनिफिट वापस तो नहीं ले लिया। इस संदर्भ में बहुत सारा कंटेंट आपने भी ऑनलाइन पढ़ा होगा या देखा होगा। तो अब देखिए इस संदर्भ में नई व्यवस्था क्या हुई है वो चर्चा करता हूँ। अब दोस्तों जो फाइनल वर्जन आया है इस अमेंडमेंट का जो प्रपोज किया, उसमें भारत सरकार क्या कह रही है, if property that is real estate, building और लैंड, केवल दो ही सूरत में ये बात लागू होगी जो मैं अब करने जा रहा हूँ। If property that is real estate was purchased prior to twenty third of July 2024, then in case of an individual और HUF being resident in India, वो भी कब, जब आप एक इंडिविजुअल हैं या हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली हैं और रेजिडेंट इन इंडिया हैं, तो long term capital gain computation may be made at the option of the assessee from one of the following method. अगर आपने real estate बेची है तो real estate बेचने के केस में जो कि 23 जुलाई 2024 ऑनवर्ड्स बिकी है, क्योंकि जो व्यवस्था पहले आई थी उसमें यह था कि 23 जुलाई 2024 ऑनवर्ड जो भी प्रॉपर्टी बिकेगी जिसमें real estate भी शामिल है, उस केस में आपको साढ़े बारह परसेंट टैक्स रेट लगनी प्रस्तावित थी विद नो इंडेक्सेशन बेनिफिट। अब सरकार क्या कह रही है कि रिवाइज व्यवस्था में आप 20% टैक्स रेट का ऑप्शन ले लीजिए और इंडेक्सेशन क्लेम कर लीजिए, या आप साढ़े बारह परसेंट का टैक्स रेट का ऑप्शन ले लीजिए और इंडेक्सेशन छोड़ दीजिए। यानी ऑप्शन करदाता पर छोड़ दिया गया है कि 23 जुलाई 2024 ऑनवर्ड्स भी यदि आप real estate को बेचते हैं तो आप विद इंडेक्सेशन विदाउट इंडेक्सेशन दोनों तरीके से कैलकुलेशन कर सकते हैं, प्रोवाइडेड आपकी प्रॉपर्टी का एक्विजिशन 23 जुलाई 2024 से पहले हुआ हो। इस बात को मैं आगे एक उदाहरण से आपके समक्ष रखता हूँ। यहाँ देखिए दोस्तों, एक चार्ट फॉर्मेट में, टेबल फॉर्मेट में उदाहरण रख रहा हूँ कि मान लीजिए किसी व्यक्ति ने एक प्रॉपर्टी बेची 25 जुलाई 2024 को, जो कि एक रेजिडेंशियल हाउस था। तो ये जो रिवाइज व्यवस्था है वो रेजिडेंशियल हाउस होने की वजह से लागू हो गई। ये प्रॉपर्टी सर करदाता ने 1 जून 2015 को खरीदी थी। उस दिन करदाता की लागत आई थी 25 लाख रुपए। अगर मैं इंडेक्स कॉस्ट करता हूँ जो इंडेक्सेशन के प्रोविजन के हिसाब से, तो करंट फाइनेंशियल ईयर 2024-25 का इंडेक्स नंबर है 363 और जब करदाता ने खरीदी थी 2015-16 वित्त वर्ष, उस समय का इंडेक्स नंबर था 254, तो फाइनल इंडेक्स कॉस्ट निकल करके आई 35.73 लाख। मान लीजिए करदाता ने इसी पर्टिकुलर प्रॉपर्टी में सितंबर 2020 में कोई 10 लाख का कंस्ट्रक्शन कार्य भी किया था, तो 10 लाख रुपए मैंने कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट माना। Index cost of improvement 363 index number current financial year 24-25 का और 301 index number for the financial year 2021, so 12.6 लाख की इंडेक्स इंप्रूवमेंट कॉस्ट हो गई। मान लीजिए करदाता ने ये प्रॉपर्टी 75 लाख रुपए में बेची थी। अब पहले सिनेरियो में कैपिटल गेन विद इंडेक्सेशन निकल करके आया 27.21 लाख और दूसरे सिनेरियो में विदाउट इंडेक्सेशन कैपिटल गेन निकल करके आया 40 लाख। मान लीजिए अगर असेसी टैक्स देने को तैयार है तो पहले ऑप्शन में कैपिटल गेन विद इंडेक्सेशन पर 20% टैक्स रेट लगेगी और टैक्स निकल करके आएगा 5.44 लाख रुपीस। और दूसरे सिनेरियो में जहाँ पर 40 लाख का कैपिटल गेन है और 12.5% की टैक्स रेट लगी तो फाइनल टैक्स लायबिलिटी आई 5 लाख। अब करदाता कंपेयर कर ले, जिसमें उसको ज्यादा बेनिफिशियल है वो टैक्सेशन वो ऑप्ट कर ले। तो ये एक बेनिफिशियल प्रोविजन अब कर दिया गया है, ये व्यवस्था कर दी गई है, जिसके लिए मैंने आपको शुरुआत में बताई थी। अब आप इस एग्जाम्पल से ये इंटरप्रिटेशन ना लें कि अनूप जी इसका मतलब तो capital gain taxation with new regime ज्यादा अच्छा है। ये इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में बात निकल करके आई है, इसका विपरीत भी हो सकता है। इससे जुड़ी एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात और रखता हूँ सर आपके समक्ष, वो ये कि मान लीजिए करदाता री इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार है। सेक्शन 54 क्या बोलता है, एक मकान बेचा, लॉन्ग टर्म दूसरे मकान में इन्वेस्टमेंट किया, तो आपको अगर सेक्शन 54 की एग्जम्पशन लेनी है तो ऐसे परिस्थिति में केवल कैपिटल गेन री इन्वेस्ट करना है। यानी पहले ऑप्शन में जहाँ 20% टैक्स देने को तैयार है विद इंडेक्सेशन, वहाँ मात्र सत्ताईस लाख इक्कीस हजार का इन्वेस्टमेंट करने से कैपिटल गेन पर टैक्स बच जाएगा। जबकि दूसरे ऑप्शन में अगर असेसी करदाता अपना टैक्स बचाना चाहता है 5 लाख का, तो उसको 40 लाख का री इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। तो इस दृष्टि से भी इस अमेंडमेंट को देख करके यदि आप चलेंगे तो आप समग्र रूप से एनालाइज कर पाएँगे कि okay where the ultimate benefit would be derived by the assessee.
एक सिनारियो और इस प्रकार समझें कि in case property is purchase on और आफ्टर ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई 2024, क्या आपने तो प्रॉपर्टी ही 23 जुलाई 2024 ऑनवर्ड्स खरीदी है और real estate 2 साल प्लस पे लॉन्ग टर्म होती है, और यहाँ जो भी इंटरप्रिटेशन मैं ले रहा हूँ वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के संदर्भ में ही ले रहा हूँ। तो in all such cases long term capital gain shall be computed without providing any kind of indexation benefit with 12.5% tax rate. इससे बात की पुष्टि हो जाती है कि कैपिटल गेन की ये जो गणना का ऑप्शन दिया गया है वो उन्हीं प्रॉपर्टी पे दिया गया है दोस्तों जो 23 जुलाई 2024 से पूर्व में खरीदी गई हैं, बनाई गई हैं। यानी जो प्रॉपर्टीज 23 जुलाई 2024 ऑनवर्ड्स बनेंगी real estate, उनमें ये दोनों ऑप्शन नहीं चलेंगे, उनमें तो आपको विदाउट इंडेक्सेशन 12.5% का ही टैक्स रेट एप्लीकेबल होगा। अब जैसा मैंने शुरू में कहा कि ये जो बेनिफिट है वो real estate के केस में दिया गया है कि इंडेक्सेशन पर 20% टैक्स रेट, विदाउट इंडेक्सेशन 12.5%, प्रॉपर्टी 23 जुलाई 2024 से पहले की, पर दिया किसको बेनिफिट दोस्तों? इंडिविजुअल को, एचयूएफ को, वो भी वो जो कि रेजिडेंट है। तो अब बात कर लेते हैं उन करदाताओं की जो या तो नॉन रेजिडेंट है और नॉन रेजिडेंट नहीं है, रेजिडेंट है पर इंडिविजुअल एचयूएफ के अलावा अदर पर्सन है, जैसे एक पार्टनरशिप फर्म है, कोई एलएलपी है, जो कंपनी है इत्यादि। ऐसे केसेस में क्या होगा, for the properties which are purchase before on और after twenty third of July 2024 but sold on और after twenty third of July 2024 in case of a non resident as well as in case of any resident other than individual HUF, the long term capital gain shall be taxable at 12.5% tax rate without any indexation benefit. यानी उन करदाताओं को अभी भी कोई रिलीफ नहीं मिली है जो कि नॉन रेजिडेंट हैं या जो पार्टनरशिप फर्म है या जो कंपनी है या जो एलएलपी है या कोई अन्य करदाता की श्रेणी में इंडिविजुअल एचयूएफ के अलावा आते हो। अब एक बात और कर लेता हूं दोस्तों कि ये जो रूल बदला है, गवर्नमेंट ने जो relaxation दी है, इसका एग्जम्पशंस के साथ में क्या-क्या लेना हो, देना हो सकता है। जैसे कि एग्जम्पशन सेक्शन 54 में, 54 में कब मिलती है? जब रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी बेच के लॉन्ग टर्म दूसरी रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी खरीदते हैं। 54 बी कब मिलती है? जब आप अर्बन एग्रीकल्चर लैंड बेच करके दूसरी एग्रीकल्चर लैंड खरीदते हैं। 54 ईसी कब मिलती है? जब आपने real estate बेच करके बॉन्ड खरीदे हो। और 54 एफ कब मिलती है? जब आपने कोई भी property other than residential property बेच करके, अदर देन रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी के अलावा कोई प्रॉपर्टी बेची और सेक्शन 54 एफ में आप कैपिटल गेन की एग्जम्पशन लेना चाहे। तो इन चारों में मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर मैं ये मान के चलूं एक इंडिविजुअल एचयूएफ है, रेजिडेंट है, तो आपको जैसा कि मैंने अपने एग्जाम्पल में भी बताया था कि 54 जो कि कैपिटल गेन के री इन्वेस्टमेंट की बात करता है, 54 बी भी कैपिटल गेन की री इन्वेस्टमेंट की बात करता है।
54 EC कैपिटल गेन के इन्वेस्टमेंट की बात करता है और सेक्शन 54 एफ नेट कंसिडरेशन के इन्वेस्टमेंट की बात करता है। तो आप 20% विद इंडेक्सेशन, 12.5% विदाउट इंडेक्सेशन अपना कैपिटल गेन निकालेंगे और उसके अनुरूप तय होगा कि आपको कितना अमाउंट इन्वेस्ट करना है नई प्रॉपर्टी में if you want to claim exemption under this section. जहाँ तक रही बात दोस्तों 54 एफ की, तो इसमें तो पूरा नेट कंसिडरेशन इन्वेस्ट करेंगे तब तो आपका कैपिटल गेन एग्जम्प्ट होगा, अदरवाइज आपकी एग्जम्पशन नहीं मिलेगी या प्रोपोर्शनेट एग्जम्पशन मिलेगी, आप इस प्रकार से समझ सकते हैं। सो ये इंपैक्ट आपको कौन सी टैक्सेशन की इंप्लीकेशन आप पिक कर रहे हैं उस पर डिपेंड करेगा कि आपको री इन्वेस्टमेंट पर एग्जम्पशन किस प्रकार कितने अमाउंट के लिए मिलेगी। अंत में दोस्तों मैं जरूर कहूँगा कि this is a welcome step by the government of India in favour of public at large. लेकिन एक और स्टेप की बात मैंने पहले एक वीडियो बना करके करी थी और बजट के फाइनल वर्जन में उस पर सरकार ने अभी तक ध्यान नहीं दिया। शायद सरकार वो बेनिफिट देना नहीं चाहती कि मैंने कहा था कि 87 ए की रिबेट के पर्पजेज से टोटल इनकम के क्वांटम को 7 लाख से 7.5 लाख किया जाना चाहिए। तो मुझे लगता है जनता अगर, अ, निवेदन पहुंचाएगी अपना, सॉफ्ट टर्म में बोलूँगा, तो भारत सरकार को उस विषय में भी सुन करके कुछ बदलाव आने वाले समय में कुछ रिलीफ देना चाहिए। So for time being I am happy कि इंडेक्सेशन का ये जो बेनिफिट दिया जा रहा है that was required because Bharat एक विकासशील अर्थव्यवस्था है जहाँ लगातार महँगाई बढ़ती रहती है। तो जिस हद तक मेरी प्रॉपर्टी की वैल्यू महँगाई की वजह से बढ़ती है उतना वास्तव में मेरा गेन ही नहीं है, और अगर उसको सिंप्लीफिकेशन के नाम पर टैक्स किया जाता है तो मैं उसे सरासर गलत मानता हूँ। सो आई होप ये वीडियो आपको ज्ञानवर्धक लगी होगी। आपको मेरे साथ रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।